नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका ड्राइस पाप के एक नए वीडियो में किया मोटर्स ने भारत में अपने ट्रीटेल कारोबार को शुरू कर दिया है चौथे चरण के लॉक्टाउन में मिली छूट के बाद किया मोटर्स ने देश भर में अपने 85% डीलर्शिप और सर्विस सेंटर खोल दिये है जानकारी के अनुसार किया मोटर्स ने 120 शोरूम में बिक्री शुरू कर दी है कमपनी ने बताया है कि स्थानी प्रशासन की अनुमती से इन शोरूम को खोला गया है और कमपनी सभी दिशाने देशों का पालन कर रही है बता दें कि कया मोटर्स ने 8 मई से अनन्दपूर आंधर प्रदेश में इस्थित उत्पादन प्लांट को शुरू कर दिया था कमपनी अपूर्ती शंखला को दुबारा शुरू कर रही है ताकि ग्राहकों को सही समय पर कार उपलग्ध हो सके कमपनी ने अपने प्लांट और शुरूम में करमचारियों और ग्राहकों के लिए सुरक्षा प्रोटोकॉल भी जारी किये है कमपनी ने बताया है कि सभी शुरूम और सर्विस सेंटर पर इन सुरक्षा प्रोटोकॉल का पालन किया जाएगा कमपनी दोराचारी सुरक्षा प्रोटोकॉल के तहट करमचारियों के तापमान की नियमिर जाज की जा रही है और दैनिक आधार पर स्वास्त एप की मदद से उनकी निगरानी की जा रही है कमपनी अपने प्लांट में जदातर सेवा नेटवर्ग के लिए डिजितल पैप्फर्म का इस्तमाल कर रही है जिसके तहट लेंदेन के लिए डिजितल माध्यम का इस्तमाल किए जाने पर जोर दिया जा रहा है इसके अलावा किया मोटर्स ने किया केर नाम से एक कारिक्रम भी शुरू किया है इस कारिक्रम को वहन सर्विसिंग के दोरान सुरक्षा बनाए रखने के लिए लाया गया है किया केर एक थ्री स्टेफ प्रोसेस है जिसके तहट कमपनी वहन की सुरक्षा, ग्रहक की सुरक्षा और कार सर्विसिंग से जुड़े स्टाफ की सुरक्षा का ध्यान रखती है इस कारिकरम के तहट कमपनी वर्कषाप में कारों को ट्रेंड लोगों से सेनिटाइज कराएगी यह सारा काम सेनिटाइजेशन वश्रकार द्वारा जारी किये गए दिशानिय देशों को ध्यान में रखते हुए किया जाएगा तो कैसा लगा आपको हमारा ये वीडियो अगर आपको वीडियो पसंद आया तो आटो जगत से जुड़ी और भी तासा जानकारियां पाने के लिए हमारे चैनल को लाइक शेर और सब्सक्राइब करें और बने रहें ड्राइस पाक हिंदी के साथ